नमो नारायण मित्रों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे Suryagrahan को लेकर। 2024 अक्टूबर महीने की दो तारीख को लगने जा रहा है बहुत बड़ा भयंकर Suryagrahan. ये Suryagrahan आपको देखे जाए तो अंठावन वर्ष के बाद ऐसा योग बन रहा है जिससे किसी राशि की भाग्य चमक रही है तो किसी राशि के लिए अशुभ पड़ रही है। तो देखिए देश और विदेश में कैसा रहेगा, किस राशि में इसका प्रभाव रहेगा और कौन सी राशि में ये ग्रहण लग रहा है। तो राशि अनुसार हम जानेंगे आपका भविष्य कैसा रहेगा और भारत में ये ग्रहण लगेगा या नहीं लगेगा, सूतक बारें या नहीं बारें, सूतक कब से शुरू होगी, किस किस देश में ये ग्रहण लगने वाला है। तो दोस्तों आप सबको बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आप वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। अगर सब्सक्राइब नहीं किया, आप नए हैं तो पहली बार विजिट कर रहे हैं, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। 2024 को जो अक्टूबर महीना दो तारीख को लगने वाली साल की ये आखिरी Suryagrahan है। दो तारीख दो अक्टूबर को लगेगा यह Suryagrahan. रात को नौ बजकर तेरह मिनट से शुरू होकर तीन अक्टूबर सुबह को तीन बजकर सत्रह मिनट में खत्म हो जाएगी। यह Suryagrahan का प्रभाव सभी बारह राशि को पड़ सकता है तो भोग सकते हैं, लेकिन पांच राशि वाले जातक एवं जातिकाओं के लिए बहुत ही नकारात्मक प्रभाव पड़ने वाला है। तो इसीलिए इन्हें समाधान रहने की बहुत ही आवश्यकता है। तो देखिए Suryagrahan के दुष्प्रभाव के कारण से अगर इनकी निजी जीवन में अगर तनाव आ सकती है, दरार आ सकती है, रिश्ते में खटास आ सकती है, कुछ व्यापार में या बिजनेस में हानि हो सकती है, कुछ रोग और उत्पन्न हो सकते हैं, मन में भ्रम उत्पन्न हो सकता है, तो इसके साथ साथ कुछ आर्थिक हानि हो सकती है, तो प्रियजनों के साथ विश्वासघात भी हो सकता है। इसीलिए आइए जानते हैं ये पांच राशियां कौन सी हैं जिनके लिए बहुत नकारात्मक प्रभाव और हानि के योग बन रहे हैं। तो देखिए 2 अक्टूबर को लगने वाला जो पितृपक्ष का अमावस्या का दिन है, उसी दिन जिस दिन पितृ विसर्जन का दिन है, उसी दिन ये ग्रहण लग रहा है। ये साल का अंतिम Suryagrahan दूसरा Suryagrahan होगा। तो ये Suryagrahan में हमें देखा जाए कौन कौन सी राशि के लिए खराब है, तो इस ग्रहण से किस किस जगह में ये ग्रहण लगने वाली है, ये ग्रहण कहाँ कहाँ लगने वाला है। तो देखिए इस वर्ष जो Suryagrahan लग रहा है ये 2 अक्टूबर को शुरू होकर रात को नौ बजकर तेरह मिनट में शुरू होकर यहाँ से भारत में इसका सूतक काल मान्य नहीं होगा, अन्य देश में इसकी सूतक काल मान्य होगी, जैसे अमेरिका हो गया, रूस हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, यूके हो गया, इस देश में इनके लिए पूर्ण रूप में ग्रहण लगने वाला है। तो अगर हम चर्चा करें ग्रहण से पहले हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, इसके बारे में भी आपको ध्यान देनी है, क्योंकि ग्रहण के समय बहुत ज़्यादा नकारात्मक ऊर्जा पृथ्वी में विचरण करता है। तो इसके वजह से इस ग्रहण के कारण से आपके जीवन में कुछ रोग उत्पन्न हो सकते हैं, किसी को नकारात्मक ऊर्जा ज़्यादा दिखाई पड़ सकती है, किसी को प्रभाव हो सकता है। तो ये बहुत ही प्रभावशाली, देखिए अगर ये देखा जाए तो यह वलय Suryagrahan जिस देश में लगेगा उसमें बहुत सारी असर देखेगी। जैसे दक्षिण अमेरिका हो गया, अंटार्कटिका हो गया, प्रशांत महासागर हो गया, अटलांटिक महासागर उत्तर अमेरिका में ये नजर आएगा, भारत में नजर नहीं आएगा। 2 अक्टूबर लगने वाला जो सूर्य ग्रहण है ये भारत में नजर नहीं आएगा, नहीं दिखेगा। सूतक काल मान्य नहीं होगी। आप मंदिर जा सकते हैं, शुभ कर्म कर सकते हैं, शुभ कार्य कर सकते हैं। सूतक काल मान्य नहीं होगी तो आप अपने कर्म मजे से कर सकते हैं। तो देखिए इस समय जो ग्रहण लग रहा है तो इस ग्रहण में आपको क्या करना है। इस ग्रहण में अगर आप इसको मानते हैं या आप इसको कुछ नहीं करना चाहिए, सोचिए जैसे आपको खाना नहीं, सोना नहीं, शारीरिक संबंध रखना नहीं, मंदिर के दरवाजे खोलना नहीं, आपको ध्यान करना होगा, योगा करना होगा, मेडिटेशन करेंगे, अच्छा फल को आपको प्राप्ति होगी। तो दोस्तों इस दिन पितृपक्ष की जो श्राद्ध अंतिम दिन पितृविसर्जन का दिन है, तो इसमें क्या हो सकता है आपके लिए लाभ, उन्नति। आप योगा करेंगे, ध्यान करेंगे, बहुत ही सुफल आपको मिलने वाले हैं। तो ये 2 अक्टूबर लगने वाला चंद्र ग्रहण जो सूर्य ग्रहण है, ठीक चंद्र ग्रहण के बाद जो लगेगा, यह ग्रहण किसी भयानक तूफान, देश में कुछ अनिष्ट और किसी व्यक्ति का निधन हो सकता है, सुनामी लहर आ सकती है। तो जानते हैं ये कौन सी जो 5 राशि हैं जिनके खराब हैं, जिन किन किन राशि की भाग्य चमक रही है, जानते हैं। आइए पहले है मेष राशि। अगर आप मेष राशि के जातक जातिकाएं, माता पिताएं, भाई बहन जो भी हैं, उनके लिए ये साल की अंतिम जो सूर्य ग्रहण है मेष राशि के जातक एवं जातिकाओं के लिए ये प्रतिकूल हो सकती है। आपको हानि हो सकते हैं, सिर की समस्या हो सकती है, स्वास्थ्य की समस्या हो सकती है, प्रेम संबंध में देखा जाए तो नकारात्मक प्रभाव हो सकती है, कुछ आपको बिछोड़ना पड़ सकता है, कुछ लड़ाई झगड़ा हो सकता है। तो शादी का प्लान आप कर रहे हैं तो इसको स्थगित कर दें, मिलने की कोशिश कर रहे हैं इसको स्थगित कर दें, लंबी दूरी यात्रा ना करें, महत्वपूर्ण किसी कर्म को ना करें। और आपको नौकरी व्यापार अगर आप करते हैं तो थोड़ा सा समाधान अपनाएं री, और आपको गुस्सा तनाव में बिल्कुल नहीं आना है, मन को नियंत्रण रखना है। आवश्यकता एवं नौकरी के लिए आपको हाथ धोना पड़ सकता अगर आप जल्दबाज में या आप गुस्सा करते हैं तो। शेयर बाजार में इन्वेस्ट ना करें मेष राशि वाले जातक जातिकाओं के लिए। दूसरी राशि के बारे में चर्चा करें, देखें दूसरी राशि है, खराब राशि पड़ रही है, वो है मिथुन राशि। अगर आप मिथुन राशि के जातक जातिकाएं या कोई भी हैं, देखिए माता पिता भाई बहन जो भी हैं आपके लिए, मिथुन राशि के बाद चर्चा करें, मिथुन राशि वाले जातक के लिए बहुत नकारात्मक प्रभाव की दृष्टि ज्यादा पड़ने वाली है ग्रहण के समय। आप आपको कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हानि आपको भोगना पड़ सकते हैं।
हानि के साथ हानि की योग बनेंगे, स्वास्थ्य का अशुभ प्रभाव रह सकता है, तो आपको फील हो सकता है नकारात्मक प्रभाव की, जिसके कारण से मिथुन राशि वाले जातक जातिकाओं के लिए यह Suryagrahan का प्रभाव स्वास्थ्य में बहुत ज्यादा असर कर सकता है। खान पीन में विशेष ध्यान दें, मदिरा, लहसुन, प्याज आदि सेवन न करें, मांस सेवन ना करें। ये आपके शादी में भी तनाव ला सकता है, पति पत्नी बीच के रिश्ते में खटास उत्पन्न कर सकता है। वैवाहिक जीवन को लेकर आप तनाव हो सकते हैं, प्रेम जीवन को लेकर भी आपको तनाव हो सकती है, संतान को लेकर, शिक्षा को लेकर तनाव हो सकती है। इसीलिए आप दूसरे के लोगों के भरोसे में ना रहें, अपने कर्म को सत्य करें। तो इन्वेस्ट करने के सोच विचार बना रहे हैं तो आप बिल्कुल मत करें, कोद्र में ना आए, आवेश में ना आए, जल्दबाज कोई कार्य न करें और जल्द में किसी को विश्वास न करें। व्यवहार को नियंत्रण रखने की कोशिश करें। दोस्तों तीसरी राशि है कर्कट राशि। अगर आप जानेंगे कर्कट राशि वाले जातक जातिकाएं हैं, देखिए यह समय जो व्यापार के क्षेत्र से जुड़े हैं, जो बिजनेस के क्षेत्र से जुड़े हैं, उनके लिए यह ग्रहण में बहुत ही होशियारी और समाधानी अपनानी है, नहीं तो आप किसी समस्या में पड़ सकते हैं, बहुत बड़ा नुकसान आपको भोगना पड़ सकता है। तो अगर व्यापार कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, देखिए अगर आपको थोड़ा सा समाधानी नहीं अपनाया तो आपका जीवन बर्बाद हो सकता है। आप किसी पैसे फंसने की चिंता है, किसी को पैसे ना दें, किसी के साथ कारोबार ना करें, किसी के मामले में ऋण को लेकर काम कर रहे हैं तो आपको आर्थिक नुकसान हो सकता है और जिम्मेदारी आपको भुगतने पड़ते हैं। तो देखिए इसमें आपको होशियार रहना है। कर्म क्षेत्र को लेकर सफलता प्राप्त करने में कठिनाई हो सकती है, तो विचार करें। आत्मविश्वास पर असर पड़ सकता है, आप थोड़ा सा सजग रहें। नौकरी करने वाले जातक एवं जातिकाओं के लिए अनावश्यक खर्च में रोक लगानी होगी, अन्यथा कर्ज में डूब सकते हैं दोस्तों, तो बहुत बड़ा अशुभ प्रभाव आपको भोगने पड़ सकते हैं। अब चौथी राशि के बारे में चर्चा करेंगे। देखिए चौथी राशि है सिंह राशि। अगर सिंह राशि के जातक जातिकाएं जो भी हैं, देखिए अगर आपके लिए ये समय कैसा रहेगा। सिंह राशि वाले जातक जातिकाओं के लिए वैवाहिक जीवन में दिक्कतें आ सकती हैं, तनाव हो सकता है, मनमुटाव की स्थिति सृजना हो सकती है, एक दूसरे की बात को समझने में बहुत कठिनाई आ सकती है, मानसिक कष्ट हो सकता है। आपको किसी रियल एस्टेट से लेकर या किसी इन्वेस्ट करने की सोच विचार बना रहे हैं तो बिल्कुल मत करें और किसी के भरोसे में ना आए। आपको किसी धोखाधड़ी होने के बहुत बड़े चांस हैं, जोखिम लेकर काम करने की बिल्कुल रिस्की ना लें। धोखा हो सकता है, जिंदगी बर्बाद हो सकती है, पैसे खत्म हो सकते हैं, पैसे लूट सकते हैं। कृपया समाधान रहें। व्यापार को लेकर आप अगर जल्दबाज में निर्णय लेते हैं तो व्यापार में भी समस्या हो सकती है अगर सिंह राशि है। देखिए पंचमी राशि है मीन राशि। अगर इसके मीन राशि के बारे में चर्चा करें दोस्तों, कन्या राशि में लगेगा ये Suryagrahan, साल का जो अंतिम Suryagrahan है और सातों दृष्टि जो है मीन राशि में है। सूर्य के ग्रहण के कारण से नकारात्मक प्रभाव आपके जीवन में उत्पन्न हो सकती है। पारिवारिक जीवन में मतभेद उत्पन्न हो सकते हैं, सदस्यों के साथ कुछ रिश्ते खटास हो सकते हैं, घर का माहौल तनाव रह सकता है, रिश्ते का ख्याल रखने होंगे, लेन देन के बारे में आपको सही ढंग से करने होंगे। किसी कर्ज या आर्थिक नुकसान की आशंका है। व्यापार एवं व्यापारों से जुड़े जातक जातिकाओं के लिए धीमी हो सकती है, परिणाम आपके लिए काम नहीं आ सकती है, आया कम हो सकता है, तो विचार करें। देखिए इस समय जो आप मीन राशि के जो जातक हैं और आप सिंह राशि के जातक जातिकाएं हैं, कन्या राशि के जातक जातिकाएं हैं और मिथुन राशि के जातक जातिकाएं हैं और मेष राशि के जो जातक जातिकाएं हैं, इनके लिए जो ग्रहण का समय है इस टाइम आप बाहर ना निकलें, बाहर का भोजन ना करें, आपकी बहुत सारी दिक्कतें, बहुत सारी समस्याएं आ सकती हैं। किसी धारीला चीज का प्रयोग ना करें, तीखी नोच का चीज का प्रयोग भी ना करें, आपके जीवन में कष्टकार और बड़े-बड़े समस्या आपके जीवन में उत्पन्न हो सकते हैं, तो आप दुर्भाग्य कहीं ना आ जाए, आप विचार करने की बहुत कोशिश करें। पितृपक्ष में लगा ये सूर्य ग्रहण आपके जीवन में, अगर मैं देखूं यहाँ पे वृष राशि वाले जातक जातिकाओं के लिए तो कुछ कार्य उनके लिए सफल हो जाएंगे, इच्छा पूरी होगी, काम अचानक आर्थिक लाभ बनेगा आपके जीवन में। देखे तो कुछ सफलता लेकर आएगा, खुशी लेकर आएगा, अच्छे धन कमाने की अवसर प्राप्ति होंगे, महालक्ष्मी की कृपा प्राप्ति होगी, तो आपका भाग्य उदय हो जाएगा। अब यहाँ पे बात करेंगे तुला राशि की। तुला राशि वाले जातक जातिकाओं के लिए देखा जाए तो यहाँ पे आपको पद प्रतिष्ठा, पदोन्नति, पारिवारिक सदस्य के साथ रिश्ते मजबूत हो जाएंगे। इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा लाभ मिलने वाला है। तुला राशि वाले जातक जातिकाओं के लिए किसी भी मतभेद विरोधी के साथ आप विजय हासिल करने वाले हैं। तो यहाँ पे वृश्चिक राशि के लिए भी बात करें, वृश्चिक राशि वाले जातक जातिकाओं के लिए प्रेम जीवन की सफलता और स्वास्थ्य में सुधार होने वाले हैं। तो दोस्तों मकर राशि के लिए कुछ परेशानियां हो सकती हैं, तो कुंभ राशि वाले के जातक जातिकाओं के लिए आर्थिक क्षेत्र में कुछ असर कर सकता है। तो मीन राशि के लिए बहुत अशुभ दिन के सामना आपको करना पड़ सकते हैं, इसीलिए आपको इस ग्रहण के समय थोड़ा सा ध्यान दें और आगे बढ़ें। अच्छा धन की प्राप्ति कमाने के लिए आप थोड़ा सा किसी योजना बनाकर आगे बढ़ें। सूर्य ग्रहण के समय आपको मंत्र भगवान का जप करें, ओम मंत्र, मेडिसिन, गायत्री मंत्र, महामृत्युंजय, विष्णु मंत्र आदि जप करें। दोस्तों राधे राधे, जय शंभु, हर हर महादेव। यह था छोटा सा इंफॉर्मेशन आपको लिए। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। हम अगले वीडियो में फिर आपके साथ।